Hello everyone, welcome back to the channel, income tax में rectification कब क्यों और कैसे करते हैं, आज के वीडियो में हम यही जानेंगे, सबसे पहले जान लेते हैं कि कब और क्यों करते हैं, इसके बाद हम income tax की site पर चलेंगे जहां हम देखेंगे कि इसे कैसे फाइल किया जाता है, साथ ही ये भी देखेंगे कि कब हमें rectification फ शेयर जरू कर दीजेगा, चली सबसे पहले कुछ important बाते जान लेते हैं कि rectification हम कब फाइल करते हैं और इसे क्यों फाइल किया जाता है, rectification हम सिर्फ तभी फाइल कर सकते हैं, जबकि हमारा ITR प्रोसेस हो चुका है, और हमें intimation order भी receive हो गया है, under section 143.1, अगर आपका ITR अभ आप deductions को भी change नहीं कर सकते, अगर आपसे कोई income दिखानी रह गई या फिर आप अपनी income को कम करके दिखाना चाहते हैं, तो आप income को यहाँ पर change नहीं कर सकते हैं, इसके अलावा आप deductions में भी कोई change नहीं कर सकते हैं, अगर आपके कोई deductions दिखाने रह गए और आप additional क्लेम करना चाहते हैं या फिर आप किसी डिड़क्शन का अमाउंट चेंज करना चाहते हैं तो वो भी यहां पर पॉसिबल नहीं है तो रेक्टिफिकेशन फाइल करते समय ना तो आप अपनी ग्रॉस टोटल इंकम को चेंज कर सकते हैं और नहीं आप डिड़क्शन के अमाउ प्रोसीड नहीं होगा आप उसे फाइल नहीं कर पाएंगे अगर आप bank account details change करना चाहते हैं आपने IFC code गलत दे दिया या आपके account number आपने गलत दे दिया अगर आप bank account की details को change करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको rectification file नहीं करना है ये काम आप refund re-issue की request डाल के करेंगे अग rectification हम कब file करते हैं जब tax credit mismatch हो मतलब की TDS का amount आपको change करना हो जैसे कि आपके 26 AS में कुछ और TDS दिख रहा है और आपने जो ITR file की उसमें आपने different TDS file कर दिया तो अगर आप अपना TDS का mismatch सही करना चाहते हैं आप rectification file कर सकते हैं अगर आपने tax payments में omission कर दी मतलब की आपने advance tax का amount wrong दे दिया आपने advance tax की receipt number रॉंग दी है या फिर आपने self assessment tax के case में कोई mistake कर दी है self assessment tax का amount रॉंग दे दिया या receipt number या चलान number आपने कुछ wrong दे दिया कोई भी mistake अगर आप से tax payment में हो गई है तो वो जीज़ आप rectify कर सकते हैं अगर आपकी profile में कोई mismatch है जैसे कि address वो नमबर चेंज करना चाहते हैं या पर्सनल इन्फरमेशन के अंदर आप कोई भी प्रोफाइल चेंज करना चाहते हैं तो वो आप रेक्टिफिकेशन के थ्रू कर सकते हैं चैप्टर 6A के डिड़क्शन याने के 80C से लिकरके 80U तक जितने भी डिड़क्शन क्लेम किये जाते हैं अगर आपने रॉंग हेड में क्लेम कर लिये हैं तो आप हेड को चेंज कर सकते हैं लेकिन अमाउंट को चेंज करना यहां पर पॉसबल नहीं है नहीं आप ग्रॉस टो रेक्टिफाइ करना है तो रेक्टिफाइ का टैब तभी ओपिन होता है जबकि रिवाइज करने की डेट ओवर हो जाती है अगर आप आप इसमें कुछ भी चेंज कर सकते हैं आप अपनी ग्रॉस टोटल इंकम डिड़क्शन नेट टैक्सबल इंकम या फिर एक्स वाई-ज इसके अलावा अगर आप कुछ चेंज करना चाते हैं तो वह आप रेक्टिफाइज के धू कर सकते हैं अपने टैक्स पेमेंट की डीज चेंज कर सकते हैं अपना ट्रोटिफ DAVID का जो TDS है वो चेंज कर सकते हैं तो ये सारी चीज़ें आप rectification के थू कर सकते हैं दूसरा revision आप कभी भी कर सकते हैं चाहें आपका ITR process हुआ हो या ना हुआ हो लेकिन rectification आप तभी फाइल करेंगे जब कि आपका ITR process हो गया है और आपको intimation order receive हो गया है पुराने वाले पोर्टल में rectification का tab हमें तुरंत मिल जाता था जैसे ही आपकी ITR process होती थी rectification का tab तुरंत open हो जाता था कि अगर आपकी ITR में कोई mistake है आप change करना चाहते हैं तो आप rectify कर सकते हैं दोनों option आपके पास रहते थे कि चाहें तो आप rectify कर सकते हैं और चाहें तो आप revise कर सकते हैं अगर हम rectification के थू करते थे तो ITR जल्दी process हो जाती थी लेकिन हम अगर revision के थू करते थे तो फिर जितना time original ITR को process होने में लगता है उतना ही revised ITR को process होने में भी लग जाता था जो जो पुराना पोर्टल था उसमें ITR को process होने में दो से तीन महिने का समय एप प्रॉक्स लग जाता था तो अगर आप revise करते थे तो इतना ही समय आपकी revise ITR को भी लग जाता था लेकिन अब new portal में यहां पर rectification का tab open नहीं होता है चली अब चलते हैं income tax की site पर और देखते हैं कि rectification किस तरह से file किया जाता है income tax portal पर जब आप अपने account में login करेंगे तो आपको उपर blue line में मिलता है services और services की tab में आपको मिलेगा rectification का tab rectification पर click करने के बाद आपके इस तरह से interface open होता है यहां पर लिखा है my request और यहां पर saved draft अगर आपने already rectification file की हुई है तो वह आपको my request में दिखेगा और अगर आपको new rectification create करनी है तो आपको यहां new request से जाना है यहां पर आप से पूछेगा assessment year कौन से year का ITR आप rectify करना चाहते हैं इसके बाद नीचे continue पर click करेंगे अब हमारे पास यहां पर दो options आते हैं rectify करने के लिए reprocess the return और दूसरा है return data correction reprocess return का use हम तब करते हैं जब हमने अपनी original idea बिलकुल सही file की हुई है यह option basically TDS के लिए use किया जाता है क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि हमने TDS as per 26 AS दिखाया है अपने ITR में लेकिन department उसे consider नहीं करता वो कम TDS को consider करता है जबकि हमारे 26 AS में ज्यादा TDS दिख रहा है तो इस case में हम reprocess return पर click कर देते हैं और इसे processing में डाल देते हैं लेकिन यह process हम तभी करेंगे जबकि हमारा 26 AS में उतना TDS दिख रहा है जितना हमने अपनी ITR में file किया है दूसरा है return data correction अगर आपको अपने return data में कोई correction करना है जैसे कि अभी हमने previous slide में discuss किया कि आप क्या क्या चीज़ें change कर सकते हैं अपने ITR में अगर आपको कोई correction करना है तब आप इस वाले method का use करेंगे offline method इन्हें open करने के लिए आपको यहाँ arrow पर click करना है अगर आप reprocess करना चाहते हैं तो आप यहाँ arrow पर click करेंगे आपके बास message आजाएगा कि are you sure you want to submit the rectification request आप submit पर click करेंगे और आपकी request submit हो जाएगी फिलाल new portal में processing काफी fast है तो एक से दो दिन के अंदर आपका यह ITR reprocess हो जाएगा अगर आपको data में कोई correction करना है तो यहाँ क्लिक करेंगे यहाँ पर सबसे पहले आपको rectification reason देना है कि आप rectify क्यों करना चाहते हैं यहाँ attach file के option पर आकर आपको उसे attach कर देना है file attach करने के बाद आपको submit पर click करना है और आपका यह rectification file हो जाएगा reprocess का use हम तब करते हैं जब department ने by mistake आपका कोई data consider नहीं किया है जबकि आपके पास 26 AS में वो show हो रहा है तब हम reprocess का use करते हैं और जब हमें return के data में कोई correction करना है तब हम दूसरे option का use करते हैं data correction का use करते समय आपको ध्यान रखना है कि आप कोई भी income head change नहीं कर सकते हैं आपने original ITR में जो भी amounts दिये हैं उन्हें change नहीं किया जा सकता है सिर्फ tax वाले part को आप change कर सकते हैं लेकिन वो भी as per 26 AS होना चाहिए अगर 26 AS में वो amount नहीं आ रहा है तो आप TDS या tax के payments को भी आ ले यूसफुल रहा होगा thank you so much for watching this video stay safe and healthy bye bye